Hey guys, welcome to our channel, आप सभी का स्वागत है आपकर अपने YouTube चैनल पे तो गाई जिनका भी IBPS RRB PU का एक्जाम है 20 तारीको 21 तारीको उन सभी के लिए वीडियो रहने वाला है अलो कुछ बतातों कि जो गल्दिया आपने IBPS RRB के लिए रिखली के एक्जाम में की हैं वो गल्दिया इस एक्जाम में नया दो रहा हैं यानि जिस तरह से जो में लिए आपकी गल्दिया होती है कि कोई भी क्यूशन में आप स्टेक हो जाती है तो उसी क्यूशन वो लेके पेठना क्योंकि उसके बजह से जितना Time आपका खराब हता है तो बाकि का जो easy वाला portion होता है वो आप Time Đी नहीं कर पते है तो यह चीज नहीं कर नहीं है जो क्यूशन आपको नहीं आ रहा है जिस question में आपको time लग रहा है एक बार उसको skip करो जब exam का last time आपके पास बचे उस question पर जाओ ये बहुत सुरे candidate के साथ वा जिनके अच्छी त्यारी है वो कहीने कहीन इस चीज में फसे हैं तो आप सभी के लिड़वाईजे कि ऐसा नाय करें कोई भी ग्रेशा question आता है तो उसको आप लिए बार के लिए skip करते हैं और last time बचे तो इस question को देख लो क्योंकि उस question के चेकर में जो बाकी easy वाले question है वो भी छूड़ जाती है तो ये गलती ना करें बाकी जिनका भी P211 को एक्जाम आपके प्रिप्रिशन बहुत अच्छी है आपने हाली में IBPS RRB क्लेरिकल एक्जाम दी है आपको पता है कि एक्जाम के लिए कुछ चीज़ें आती है जिसमें आपका 1000 card या जो भी Ben card आपके आएटी है वो original ID उसके photo copy दो photo extra आपके पास होनी चाहिए एक admit card आपके पास होना चाहिए COVID वाला form admit card के साथ होना चाहिए तो ये सारे चीज़ें आप लोगों के पास होनी चाहिए बाकि जो admit card है वो आपको वापिस में लेगा आते हैं तो उसको लेके आना है और संभाल के रखना है मेंस के time वो साथ में लेके जाना है तो पहले चुछ एक्जाम दे रहे हैं उनको पता है बाकि जो new can data वो ये चीज़े आना है मॉक test है यहिंने मॉक test डेली देते हैं उस इतने से exam को आप लोग attempt कर ना यह न्या कि मैठ आ पहले में मैंने तो मॉक test में पहले मैध्स की थी रहां पर जा कर लेता हूं यह मत करना मॉक test में कर रहे हो वो ही चीज़ें कर निया जिस तरह मॉक है इजक्षी त राव जहुछ टूम्हाई॰रा अघजवास । फ्ट लडव ट Рषिवर । क्यक्यू宝 है त, हम टूम है,